Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये ब्यूटीफुल crop top design. मेरे बचे हुए कपड़े में से ये एक crop top बनाया है जो दिखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है और एक रेडीमेड की तरह दिख रहा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मेरा एक क्लॉथ है, इसे मैंने चार भाग में फोल्ड कर लिया। इस तरह चार लेयर में हम कपड़े को बिछा लेंगे और सबसे पहले मैंने इसकी लंबाई नाप रही हूँ, कितने लंबाई का ये कपड़ा है। देखिए आपको जितनी भी आपके कपड़े की लंबाई लेनी है उतना ले लीजिए। यहाँ पर ही मेरे कपड़े की लंबाई पंद्रह इंच है तो मैं उसे इतनी ही रखूँगी। उसके बाद हमें इसके सबसे पहले हम फोल्ड साइड से इस तरह से कंधी का निशान लगाएंगे। मैं यहाँ पर बोटनेक बना रही हूँ, तो बोटनेक बनाने के लिए आप आपके जो भी कंधी का मेज़रमेंट हो, हम शोल्डर का मेज़रमेंट अपने शोल्डर से नापकर उसका आधा लेते हैं। जैसे हमारा शोल्डर बारह इंच का है तो हम उसका आधा यानी छः इंच शोल्डर पर निशान लगाते हैं। पर यहाँ जब बोट नेक बनाएंगे तो हम सा, सात इंच पर निशान लगाएंगे। जो भी हमारे शोल्डर का आधा नाप है उसमें हम एक इंच प्लस कर देंगे। तो बोट नेक के लिए मैंने यहाँ पर सात इंच पर निशान लगाया शोल्डर पर। इसके बाद आ जाता है हमारा आर्म होल। आर्म होल के लिए मैंने यहाँ साढ़े छः इंच पर निशान लगाया। ये हमारा चौंतीस चेस्ट का top है तो इसके लिए हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगाया आर्म होल के लिए। इसके बाद हम हमारी आर्म होल की गोलाई दे देंगे। देखिए यहाँ पर साढ़े छः इंच का मैंने आर्म होल का निशान लगाया। इसके बाद हम आर्म होल की गोलाई देंगे। तो आर्म होल की गोलाई के लिए यहाँ हम डेढ़ इंच की आर्म होल की गोलाई देंगे। हमने यहाँ पर डेढ़ इंच की आर्म होल की गोलाई दे दी है। इसके बाद हम हमारा चेस्ट का निशान लगा लेंगे। तो चेस्ट का निशान लगाने के लिए हम यहाँ चार भाग में हमने कपड़े को फोल्ड किया है। तो हमारा चेस्ट का चौथा हिस्सा, जैसे हमारे चेस्ट चौंतीस इंच है तो उसको हम चार से डिवाइड कर देंगे तो हमारा चेस्ट का चौथा हिस्सा आ जाएगा साढ़े आठ इंच। देखिए यहाँ साढ़े आठ इंच पर मैंने निशान लगा लिया है। आपका जो भी चेस्ट हो उसको आप फोर से डिवाइड कर कर यहाँ पर निशान लगा लिए। इसके बाद हम दो या ढाई इंच का यहाँ पर सिलाई मार्जिन रखेंगे। हम चेस्ट का चौथा हिस्सा साढ़े आठ यहाँ पर हमने निशान लगा दिया। उसके बाद हमने दो इंच यहाँ सिलाई का मार्जिन लगा है। अब हमारे निशान से हम कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम यहाँ पर सिलाई से देखिए इसके बाद आप चाहें तो अस्तर भी लगा सकते हैं। अभी अगर आपका कपड़ा ऐसा हो कि उसमें अस्तर की ज़रूरत नहीं है तो आप उसे ऐसा ही रखें। मैं यहाँ पर इसके लिए एक अस्तर की कटिंग कर रही हूँ। हम इसमें अंदर एक अस्तर लगाएंगे। तो मैंने पतला सा यहाँ अस्तर लिया हुआ है और इस पर जो हमने कटिंग किया हुआ है हमारा मेन फैब्रिक top का, उस पर उसको अस्तर पर रखकर इस तरह से कटिंग कर लेंगे। अब देखिए इसके बाद मैं यहाँ अस्तर पर जो हमने अभी कट किया उस पर नेक लाइन ड्रॉ करूँगी। नेक लाइन हम बोट नेक बना रहे हैं तो इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ साढ़े तीन इंच रखी है और लंबाई हमने तीन इंच रखी है। बैक नेक की लंबाई आप तीन या साढ़े तीन इंच से ज़्यादा नहीं रखेंगे। देखिए इस तरह से हम यहाँ निशान लगा देंगे और अपने नेक को कट कर लेंगे। बोट नेक में हम आगे और पीछे का नेक एक जैसा ही बनता है, हमारा सेम एक साथ में उसकी कटिंग होगी।
देखिए इसके बाद मैंने यहाँ पर मेन फैब्रिक रख लिया है और मेन फैब्रिक के ऊपर हम इस तरह से अस्तर रख देंगे, जिसमें हमने नेक कट किया है उसको इस तरह सेंटर से मिलाते हुए रख देना है। अब इसके बाद हम सबसे पहले नेक लाइन पर इसकी सिलाई लगे, आधे इंच की सिलाई लगानी। जब भी हम पलटाते हैं गले को तो हमें आधे इंच की सिलाई लगानी चाहिए ताकि वो बाद में खुले नहीं। इस तरह नेक पर हमने तो देखिए यहाँ हमें इस तरह से नेक लाइन पर हम सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद हमें नीचे भी सिलाई लगा देंगे और अगर आप स्लीवलेस बना रहे हैं तो आप आस्तीन पर भी सिलाई लगा सकते हैं। देखिए यहाँ मैंने नीचे बॉटम में और नेक लाइन में सिलाई लगा ली है और अब हम इसे जो कपड़ा एक्स्ट्रा है उसे कट कर कर अलग कर देंगे और नेक लाइन में हम छोटे छोटे कट लगाते हुए अब इसे पलट देंगे। देखिए इस तरह से जो हमारा सीधा भाग है वो बाहर आ जाएगा और अंदर अस्तर की साइड, अंदर की साइड चले जाएगा। देखिए इस तरह से हमें अब इसके ऊपर हमें एक चपटी सिलाई लगानी है। हमने जो नेक लाइन है उसके ऊपर और जो हमने बॉटम में नीचे सिलाई लगाई है वहाँ पर भी हमें सिलाई लगा देनी है। चारों तरफ से इसे अस्तर से जोड़ देना है। ऐसे ही दूसरे भाग को भी हम तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। देखिए अब हमने यहाँ नेक लाइन में ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगा ली है और चारों तरफ से इसको अटैच कर दिया। ऐसे ही दोनों भाग को हमें तैयार कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पर देखिए इस तरह की गोल्डन लेस है मेरे पास, मैं यहाँ पर नेक लाइन पर हम इसे डिज़ाइन करेंगे। देखिए इस तरह से आपको पहले आप निशान लगा लें कि आपको कितनी दूरी पर लेस लगानी है। देखिए अब इस लेस को इस तरह से नेक पर हम अटैच करेंगे। हमें इस तरह से नेक को अगर आप हेवी बनाना चाहते हैं तो आप इसे दो या तीन बार इस तरह से अटैच, अगर आप सिंगल रखना चाहते हैं तो सिंगल भी रखें, ये आपके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको मशीन पर लगाकर बताती हूँ कि किस तरह से हमें लेस लगानी है। देखिए निशान पर हमें नेक पर इस तरह से रखकर लेस को लगा देना है। लेस को लगाते टाइम भी हमें ध्यान रखना है कि हमें सीधी नहीं लगानी, जैसा हमारा नेक राउंड जहाँ से राउंड में आएगा वहाँ से हमको ऐसे ही राउंड में लेस लेते हुए लगानी है। अगर आप सीधे लगा देंगे तो आपका नेक लाइन जो है सीधा हो जाएगा। इसी तरह से हमें दो या तीन लेयर जितनी भी हमें चाहिए उतनी हम लेस की लगा सकते हैं। ये दिखने में काफ़ी सुंदर दिख रहा है और रेडीमेड की तरह ही दिख रहा है। आप मार्केट में इसे लेने जाएंगे तो ये 200, 250 या 300 में आराम से आपको मिलेगा, पर घर पर आप आसानी से इसको 40 टू 50 रुपीज़ में ही बना सकते।
देखिए इस तरह से हम यहाँ पर इन्हें लेस को लगाकर तैयार करेंगे। आपके अकॉर्डिंग जितना आपको अच्छा लगे उतनी ही आप यहाँ पर लेस की लेयर्स लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारी जो नेकलाइन है वो बनकर पूरी तरह से तैयार है और देखने में काफ़ी सुंदर लगी और एकदम रेडीमेड की तरह लग रहा है, जिस तरह आप बाज़ार में लेकर आते हैं। देखिए इस तरह से हम इसे दूसरे, अब हमारा बैक पार्ट भी इसमें अटैच कर लेंगे। इसे हम सबसे पहले कंधी से अटैच करेंगे, उसके बाद हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। अब इसके अंदर स्लीव्स लगाना चाहें तो आप इसमें स्लीव्स भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे विदाउट स्लीव्स बनाया है। देखिए इस तरह से हमारे यहाँ crop top बनकर तैयार है। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।